दोस्तों, Ashram देखने से पहले आप लोगों को बता देता हूं जो कि Ashram Season 2 आ रहा है आप लोगों के बीच में, जो कि जिसमें Bobby Deol एक महान और कहीं ना कहीं जो महान लोग मानते थे एक Baba की भूमिका निभा रहे थे। लेकिन इसमें बता देता हूं कि जिस तरीका से लोगों को एक भ्रम था कि Baba महान होते हैं और कहीं ना कहीं Baba के करतूत का किसी को पता नहीं था, उसकी एक भूमिका निभाते नजर आ रहे हैं। Bobby Deol जी की बात की जाए तो Bobby Deol जी काफ़ी टाइम के बाद में कमबैक कर रहे हैं और जिस तरीका से उन्होंने पिछले सीजन में एक रोल निभाया था RamRahim जैसे बाबाओं का, क्योंकि ज़्यादातर बाबाओं की पोल खोलते नजर आ रहे हैं। जिसके कि आपको Ashram Season 2 की बात की जाए, Ashram 2 जो आ रहा है आप लोगों के बीच में, उसमें Baba की पोल खुलती नजर आएगी। साथ ही दोस्तों मैं बता देता हूं कि इस सीरीज को डायरेक्ट कर रहे हैं Prakash Jha. Prakash Jha जो कि Bollywood के काफ़ी बड़े डायरेक्टर में से गिने जाते हैं, जिन्होंने राजनीति जैसी काफ़ी मूवी में काम किया है और कहीं ना कहीं अच्छी मूवी डायरेक्ट की है। और जिस तरीका से Prakash Jha इस टाइम Bobby Deol के ऊपर काफ़ी अच्छे मेहरबान हैं, उनको एक से एक अच्छी सीरीज़ दे रहे हैं, क्योंकि जल्दी ही आप लोगों के बीच में एक सीरीज और भी आने वाली है। इस सीरीज की बात की जाए Ashram, तो Ashram को आप MX Player पर देख रहे हैं, जिसका कि Trailer आउट हो चुका है। ऑफिशियल Trailer आउट होने के बाद में Bollywood में भी सनसनी मच चुकी है, क्योंकि कहीं ना कहीं Bobby Deol फिर से कमबैक कर सकते हैं मूवी में। Ashram में दिखाया गया कि एक Baba किस तरीका से करतूत करते हैं और बाबाओं की पूरी तरीका से पोल खोलती दिखाई दी है। Ashram का पहला सीजन भी काफ़ी अच्छा रहा था, जो कि लोगों ने काफ़ी पसंद किया था, क्योंकि उनमें बाबाओं की पोल खुली थी और Bobby Deol अपना एक अच्छा रोल निभाया था। Bobby Deol की बात की जाए तो Bobby Deol ने WebSeries में काफ़ी अच्छी तरीका से काम कर रहे हैं और जिस तरीका से अब Ashram Season 2 में Bobby Deol काम कर रहे हैं, लाजमी काफ़ी अच्छी WebSeries हुई है। और जल्दी ही आपको, अगर आप Ashram Season 2 देख रहे हैं, देखना चाहते हैं आप, तो देखिए, क्योंकि उसमें जांच पड़ जाएगा कि Baba की पोल किस तरीका से खुलती है और Baba होते कैसे हैं। क्योंकि इसमें बताया गया है कि ढोंगी बाबाओं की पोल खुलती, क्योंकि ज़्यादातर आपको भी पता है कि बाबाओं का अपमान दिखाया है और इस तरीका का अपमान जो कि Baba बाबाओं का अपमान भी नहीं, Baba करतूत ही है, इस तरीका से करते हैं। Bobby Deol को इस करैक्टर में आने के लिए तकरीबन छः महीने मेहनत करनी पड़ी थी बाबाओं को गेटअप लाने के लिए। Bobby Deol काफ़ी टाइम से, लंबे टाइम से एक अच्छा किरदार निभाने की कोशिश कर रहे हैं और कहीं ना कहीं अब इस टाइम वो अपने पू, पूरे अच्छे गेटअप में किरदार में पहुंचे हैं। Bobby Deol की बात की जाए तो Bobby Deol के साथ में और भी काफ़ी एक्टर्स काम कर रही थी, और काफ़ी ऐसे Celebrity भी हैं जो उनके साथ में इस पार्ट का हिस्सा है। Ashram वन का भी काफ़ी अच्छा पार्ट हिस्सा रहे हैं और Ashram 2 का भी हिस्सा बन चुके हैं काफ़ी एक्टर्स। आप लोगों को बता देता हूं कि Ashram 2 देखने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि Ashram 2 अगर आप देखना चाहते हैं तो इस बात की सच्चाई जान लीजिए कि इसमें बाबाओं की पोल खुलती नजर आएगी और कहीं ना कहीं अंधविश्वास भी दूर होगा, क्योंकि लोगों के मन में लोगों के मन में जो एक अंधविश्वास है उस अंधविश्वास को आप जल्दी ही दूर कर पाएंगे। Thank you, please subscribe कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को। Thank you so much guys, love you all of you.